हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं अमित कुमार आज आपके लिए लेके आया हूँ लेटर सीरीज। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, अ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस प्यारे से सेशन को। आज के इस प्यारे से सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो लेटर सीरीज होती है आपकी, लेटर सीरीज आपकी दो टाइप की होती है। एक में हम डिस्कस करेंगे मिसिंग लेटर सीरीज के बारे में, मिसिंग सीरीज आएगी, और दूसरी आपकी होती है रॉन्ग सीरीज। दूसरी आएगी आपकी रॉन्ग सीरीज। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है आपके पास। पहला क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन में आपको सीरीज दी है Z A Y B X C W D V E करके। तो आपको बताना है कि जो क्वेश्चन मार्क है उसकी जगह क्या आएगा। अगर आपने यहां देखा होगा तो सीरीज आपकी ये डबल सीरीज है। देखिए जेड में से वन माइनस हुआ है, माइनस वन, फिर वाई आया, वाई में से माइनस वन करके एक्स हुआ है, एक्स में से माइनस वन करेंगे तो डब्ल्यू आएगा, डब्ल्यू में से माइनस वन करेंगे तो आपके पास वी आएगा, उसी तरह वी में से माइनस वन करेंगे तो आपके पास यू आएगा। मतलब कि फर्स्ट लेटर आपका यू आएगा। तो देखिए फर्स्ट लेटर <clears throat> जो आपका ऑप्शन नंबर सी है उसमें यू नहीं है, तो ये तो ऑप्शन आपका कट हो जाएगा। चलिए आगे चेक करते हैं। ए में प्लस वन किया बी आ गया, बी में प्लस वन करेंगे सी आएगा, सी में प्लस वन किया तो डी आया। सेम लॉजिक आपको आगे लगाना है। ई में वन प्लस करेंगे तो एफ आएगा, मतलब यू एफ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो यहां पर आपका option number D, option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। चलिए next question, question number second. Series आपको क्या दे के रखी है इसमें, B D D F G I and K M. फिर क्वेश्चन मार्क है, आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। सभी लोगों ने क्वेश्चन ट्राई करना है फुल एफर्ट के साथ और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका पी आर, सेकंड ऑप्शन है एन आर, थर्ड ऑप्शन आपका पी क्यू और लास्ट ऑप्शन है आपका क्यू एस। लास्ट ऑप्शन आपका है क्यू एस।
चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है आपको कि जो लेटर यहाँ पर लिखे हैं बी डी करके, इनके आपने नंबर लिख लेने कि कौन कौन से नंबर पर है ये। बी आपका दो नंबर पर है, डी आपका चार नंबर पर होता है। यहाँ पर फोर आएगा, सिक्स आएगा, जी सेवन पर, आई नौ नंबर पर होता है, के आपका इलेवन पर, एम आपका थर्टीन पर। आपको बोला नेक्स्ट क्या आएगा, नेक्स्ट पूछ रहा है आपसे क्या आएगा। चलिए देखते हैं। देखिए टू के बाद फोर आया, यानी कि यहाँ पर आपके प्लस टू हुए। टू के बाद फोर आया, फोर के बाद सेवन, यानी कि प्लस थ्री हो रहे हैं यहाँ पर सीरीज में। सेवन में फोर प्लस किए तो आपके पास आ गया इलेवन। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है, जब आपको इलेवन में पांच प्लस करने हैं तो आपके पास आएगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन यानी कि वहां पर आपका पी लेटर आ गया फर्स्ट। तो पी जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी में है। इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी निग्लेक्ट हो गया। ठीक है, चलिए अगला, अगला लेटर देखते हैं, सेकंड लेटर, लेटर देखते हैं कि क्या आएगा। फोर के बाद सिक्स हुआ, यानी कि प्लस टू हो रहे हैं यहाँ भी। सिक्स के बाद नाइन प्लस थ्री, नाइन के बाद plus four thirteen, and thirteen में हम फाइव प्लस करेंगे तो एटीन आएगा, यानी कि आर। तो पी आर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option number A, option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number third. Question number third आपका ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। वीडियो को पॉज करो और सारे के सारे लोग ट्राई करो, फिर बताओ कि इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। पहला स्टेप क्या करने की, एम थर्टीन यहाँ ट्वेल्व माइनस वन हो रहा है, थर्टीन के बाद माइनस वन किया ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व में से माइनस वन करेंगे आपके पास इलेवन आएगा, इलेवन में से माइनस वन करेंगे टेन आएगा, टेन से माइनस वन किया नाइन, नाइन में से माइनस वन किया एट, एट में से माइनस वन करेंगे, जब एट में से वन माइनस करेंगे तो सेवन आएगा, और सेवन आपका यानी कि जी, फर्स्ट लेटर जी, और वो सिर्फ एक ही ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ठीक है, तो आगे करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जिस फर्स्ट लेटर जो है वो आपका सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में ही है जी, तो आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी। चलिए next question, question number four. Question number four आपका ये रहा।
क्वेश्चन नंबर फोर आपका ये रहा। चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर में क्या हो रहा है। देखिए ई आपके पाँच नंबर पर है, आई आपका नौ नंबर पर है, यानी कि यहाँ आपका प्लस फोर हो रहा है, ठीक है। नाइन के बाद थर्टीन यानी कि प्लस फोर, थर्टीन के बाद सेवनटीन हुआ यानी प्लस फोर यहाँ भी हो रहा है। तो सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है। जब आप सेवनटीन में फोर प्लस करेंगे तो ट्वेंटी वन आएगा, यानी कि फर्स्ट लेटर आपका आ गया यू, और फर्स्ट लेटर जो है वो आपका सिर्फ ऑप्शन नंबर ए जो है उसी में है यू, तो आपका यहाँ पर option number A, option number A जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे करने की जरूरत नहीं है क्वेश्चन को। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number five. Video को पॉज करना है, सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका आंसर क्या आएगा। सीरीज आपको देके रखी है D K P question mark B. सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। ऑप्शन आपको चार दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपका आर है, सेकंड ऑप्शन आपका टी है, थर्ड ऑप्शन आपका डब्ल्यू और लास्ट ऑप्शन है जेड। चलिए देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, सबसे पहले आपने इनकी नंबरिंग लिख लेनी है। डी आपका फोर नंबर पर होता है, फोर लिख लिया। के आपका इलेवन पर है, पी आपका सिक्सटीन पर है और बी आपका टू। इसको ना ट्वेंटी एट भी लिख सकते हैं, ये चीज़ मैंने आपको पहले बताई हुई है, क्योंकि जब आप अल्फ़ाबेट लिखते हो, ठीक है, तो जेड आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर पर होता है। उसके बाद आपने दोबारा से ए बी करके काउंटिंग करना स्टार्ट कर देनी है इसी तरह के हो, तो इसको twenty seven, twenty eight, twenty nine ऐसे करके भी हम पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए <clears throat> देखते हैं अब सीरीज में क्या हुआ। फोर के बाद आपका फोर के बाद आपका इलेवन हुआ, यानी कि सेवन प्लस हुए फोर में। उसके बाद सीरीज में क्या किया इसने, पाँच प्लस किए, पहले सात प्लस फिर पाँच प्लस, ठीक है। तो आगे क्या प्लस हो गए देखिए जरा, अगर हम इसमें सेवन प्लस कर देते हैं, अगर हम सिक्सटीन में सेवन प्लस कर देते हैं तो आपके पास आएगा ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री नंबर पर आपका होता है डब्ल्यू। जब ट्वेंटी थ्री में हम पाँच प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट नंबर पर हमने यहाँ पर लिखा हुआ है बी। तो इसका मतलब है कि सीरीज में क्या हुआ, पहले सेवन प्लस फिर फाइव प्लस फिर सेवन प्लस देन फिर फाइव प्लस। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन मार्क था उसकी जगह आपका आएगा डब्ल्यू, यानी कि option number C, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
चलिए next question, question number six. Question number six आपका ये रहा। सीरीज आपको दे के रखी है ए एल, सीरीज आपकी है A L W B M X C N, फिर क्वेश्चन मार्क है। आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। सभी लोगों ने ट्राई करना है फुल एफर्ट के साथ और बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चलिए देखते हैं कि सीरीज में क्या हुआ। देखिए अगर यहाँ ए से लेके दो लेटर छोड़ के बी तक जाएँगे तो क्या हुआ है, यहाँ पर प्लस वन हुआ, ठीक है। बी के बाद सी तक जाएँगे तो यहाँ भी क्या हुआ है, प्लस वन हुआ है। एक सीरीज तो आपकी ये है, सामने दिख रही है। एल के बाद एम आया यानी कि प्लस वन, एम के बाद एन है तो भी यहाँ प्लस वन हो रहा है। अब डब्ल्यू के बाद एक्स आया यानी कि प्लस वन हुआ, एक्स के बाद क्या आएगा, वन प्लस करने पर वाई आएगा, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह आपका वाई आएगा जो कि 25 नंबर पर होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number seven. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, वीडियो को एक, एक मिनट के लिए पॉज करना है और सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है, ठीक है। उतनी देर में सीरीज आपको बताता हूँ कि सीरीज आपको क्या दे के रखी है। सीरीज आपकी है D H M S question mark. Question mark की जगह बताना है गिवन चार ऑप्शन में से कि कौन सा एक सही है। चलिए सबसे पहला स्टेप मैंने बताया कि इनकी आपको नंबरिंग लिख लेनी है कि कौन कौन से नंबर पर है ये। चलिए अब देखते हैं। देखिए फोर के बाद एट आया यानी कि प्लस फोर हुए, एट के बाद थर्टीन आया तो इसमें आपके पाँच प्लस हुए, थर्टीन के बाद नाइनटीन आ रहा है मतलब प्लस छः हो रहे हैं, ठीक है। तो आगे कितने प्लस होंगे, सात प्लस होंगे, उन्नीस और सात प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा छब्बीस, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह आपका आएगा जेड, क्वेश्चन मार्क की जगह आपका जेड आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number eight. Question number eight आपका ये रहा।
चलिए देखते हैं कि सीरीज में क्या दिया हुआ है। सीरीज आपकी है K N Q T W Z C F I, फिर क्वेश्चन मार्क है। आप लोगों को बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चलिए देखते हैं कि करना क्या है और इसका सही आंसर क्या है। देखिए सबसे पहले पोजीशंस लिख लेनी है इनकी। 11 आएगा, 14 आएगा, 17 आएगा, ये 20 आ गया, ये 23 आएगा, 26 आ गया इसका, ये 3 आएगा, 6 आएगा और 9 आएगा। अच्छा, मैंने आपको बताया हुआ है कि सी को हम 29 भी पढ़ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, सी को यहाँ पर हम 29 भी पढ़ सकते हैं। चलिए देखते हैं। अब आपको यहाँ पर सामने दिख रहा है कि यहाँ पर तीन तीन प्लस हो रहे हैं सीरीज में, इसके अंदर ही अंदर जो आपके न-, इसके लेटर हैं उसमें भी तीन तीन प्लस हो रहे हैं। अगर यहाँ देखिए 17 के बाद 20 आया है, स-, 17 के बाद 20 आया, मतलब प्लस के 3 हुए हैं। तो 26 के बाद 29, 29 आया है, तो यहाँ भी प्लस 3 हो रहे हैं। मैं यहाँ पर लास्ट, लास्ट, लास्ट लेटर, एक का लास्ट और दूसरे का फर्स्ट लेटर लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। तो इसका लास्ट लेटर 9 है और इसका फर्स्ट लेटर क्या आएगा, जब 3 प्लस करेंगे तो 9 में 3 प्लस करेंगे तो 12 आएगा और 12 नंबर पर आपका होता है एल। अब जो कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यहाँ पर तीन तीन प्लस हो रहे हैं, तो 12 में 3 प्लस करेंगे पहले, 12 में 3 प्लस करेंगे तो 15 आएगा, 15 में 3 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 18, यानी कि 18। अब 12 नंबर पर आपका एल होता है, 15 नंबर पर आपका ओ आ गया और 18 नंबर पर आपका आर आ गया। तो एल ओ आर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एल ओ आर यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, next question, question number 9। Question number 9 आपका ये रहा। सीरीज आपको दे के रखी है X Y Z comma U V W, फिर क्वेश्चन मार्क है एंड ओ पी क्यू। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। जल्दी से इसका आंसर बताइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है कि इसका सही आंसर ये आया है। ऑप्शन बता देना कि कौन सा ऑप्शन सही है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला स्टेप है इनकी पोजीशंस आप लोगों ने लिख लेनी है। ये आपकी एक इंक्रीजिंग वे में है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखी हुई है। 21, 22, फिर 23 आ रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है, ठीक है। इसी को, इसको देखो जरा, 15 है, 16 है एंड 17 है, ये भी आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर है। अब आपको पता लग गया होगा कि इसका सही आंसर क्या आएगा, ठीक है। इसका सही आंसर क्या आएगा जल्दी से बताना है सभी लोगों ने अब कमेंट करके।
देखिए अगर यहाँ पर हम R S T, R S T लिखेंगे, क्यों लिखेंगे कि ये 18 है, फिर 19 आएगा, फिर 20 आएगा, फिर क्या आ गया आपका 20। इसको देखो जरा, 15, 16, 17, 18, 19, 20, फिर 21, 22, 23, 24, 25, 26, ऐसे करके सीरीज बनी हुई है आपकी ये। तो आर एस टी यानी कि आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है, R S T, R S T इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए next question, question number 10। Question number 10 series आपके सामने है और चार ऑप्शन भी आपको दे के रखे हैं। सभी लोगों ने एक बार फिर से ट्राई करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर कौन सा है, ठीक है। चार ऑप्शन में से कौन सा सही है। सीरीज आपको दे के रखी है आई ओ यू, फिर जे के एल है एंड पी क्यू आर है। ये आपको सीरीज दे के रखी है। चलिए देखते हैं कि सीरीज में क्या दे के रखा है। ये 9 नंबर पर है, ये 15 है और ये 21 है। 10, 11, 12 आएगा, ये आपका 16, 17, 18 आएगा। क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा वो आपको बताना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए अगर 9 के बाद आप यहाँ देखोगे तो 9 के बाद 10, 11, 12 आते हैं, ठीक है। 9 के बाद आगे 10, 11, 12। सेम आपने यहाँ लॉजिक देखना है, यही सेम लॉजिक देखना है जो पीछे लगाया। 15 के बाद 16, 17, 18 आगे। उसी तरह 21 के बाद आपका आएगा 22, 23, 24, 22, 23, 24। 22 नंबर पर आपका उवी है, 23 पर आपका डब्ल्यू है और 24 पर आपका एक्स है, यानी कि V W X, option number D, option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number 11। Question number 11 आपका ये रहा। सीरीज आपके सामने है, सभी लोगों ने एक बार फिर ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए सीरीज आपको दे के रखी है E J O T Y D I N S X C H, फिर क्वेश्चन मार्क है। क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा आप लोगों ने बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। पहला आपका स्टेप है कि इनको आपने नंबर करके नंबरिंग दे के लिख लेना है। फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा, ये फोर आएगा, पाँच पाँच के गैप पर है ये, ठीक है। इसी तरह ये नाइन है, फोर्टीन आएगा एंड ये आपका नाइनटीन आ गया। ट्वेंटी फोर, इसको हम ट्वेंटी नाइन भी लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी नाइन ही लिख रहा हूँ, ठीक है। आएगा एट नंबर पर आपका ये। आपको बताना है कि नेक्स्ट नंबर, सॉरी नेक्स्ट आपका लेटर कौन सा आएगा। <clears throat> चलिए देखते हैं। अगर आपने यहाँ से फर्स्ट और लास्ट लेटर को देखा तो पाँच प्लस हो रहे हैं इसमें, यहाँ भी आपके पाँच प्लस हो गए, ठीक है, यहाँ भी आपके फाइव प्लस हो रहे हैं, तो आगे भी आपके पाँच ही प्लस होंगे, ठीक है। जब आप आठ में पाँच प्लस करेंगे तेरह आएगा, यानी कि थर्टीन, थर्टीन नंबर पर आपका होता है एम। थर्टीन में फाइव प्लस करेंगे एटीन आएगा और एटीन में फाइव प्लस करेंगे ट्वेंटी थ्री आएगा। तो M R W, M R W option number A इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, next question, question number twelve. Question number twelve आपका ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है। ये जो आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका रहेगा रॉन्ग सीरीज का, ठीक है, रॉन्ग सीरीज का क्वेश्चन होगा ये। इससे पहले जो हमने डिस्कस किया, जैसे कि क्वेश्चन नंबर आपका यही था इलेवन, ये आपका मिसिंग सीरीज था। मिसिंग सीरीज का पता कैसे लगाना, जैसे आपको ये क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, चाहे वो क्वेश्चन मार्क शुरू में हो, एंड में हो या किसी सेंटर में लगा हुआ हो, तो आपको समझ जाना है कि वो क्वेश्चन आपका किसका है, मिसिंग सीरीज का है, ठीक है। मिसिंग सीरीज का क्वेश्चन होगा जब क्वेश्चन मार्क लगा हुआ होगा तो। लेकिन ये जो अब आगे के क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, ये क्वेश्चन इसमें मिसिंग सीरीज मतलब क्वेश्चन मार्क नहीं लगा हुआ है, तो ये क्वेश्चन आपका किसका हो गया फिर, रॉन्ग सीरीज का। इसमें आपको ये बताना है कि इसमें से रॉन्ग लेटर कौन सा है। <clears throat> चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, ठीक है। तो सभी लोगों ने क्या करना, ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं।
अगर आप इसको देखोगे ए आपका अगर पोजीशन के हिसाब से करने की कोशिश करोगे, देखिए जरा A E H O U, position के हिसाब से जैसे ये फर्स्ट नंबर पर होता है, ये फाइव, ये एट, ये फिफ्टीन और ये ट्वेंटी वन, ठीक है। तो पोजीशंस के हिसाब से अगर आप गैप चेक करोगे, यहाँ पर फोर का गैप है, यहाँ पर थ्री का गैप है, यहाँ आपका आ गया सेवन का गैप और ये आपका आ गया सिक्स का गैप। आप ऐसे ट्राई करोगे कि नहीं सर ने ऐसे बताया, तो ऐसे नहीं होगा क्वेश्चन। ये ये क्वेश्चन जो है वो आपका बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए अगर ए ई ओ यू इन चारों की बात करेंगे, ये सारे के सारे आपके वोवल्स हैं, ठीक है, ये सारे के सारे वोवल्स हैं एच को छोड़ के। एच आपका कॉन्सोनेंट होता है, ठीक है, एच आपका कॉन्सोनेंट होता है, इस वजह से एच यहाँ पर गलत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आंसर आएगा, ठीक है। तो ऐसे भी आप लोगों ने थोड़ा चेक कर लेना है, ठीक है, हर बार क्वेश्चन में मतलब आपको पोजीशन ही नहीं लिखनी है, ठीक है ना। तो चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में आपको सीरीज दे के रखी है, आपको बताना है कि इसमें गलत कौन सा है, ठीक है। तो सभी लोगों ने एक बार फिर से ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं, सीरीज आपको दे के रखी है C H M S W V, ये आपको सीरीज दे के रखी है। पहला स्टेप आपने क्या करना है, इनकी नंबरिंग लिख लेनी है। ये थ्री नंबर पर होगा, एट, थर्टीन, नाइनटीन, ट्वेंटी थ्री और इसको टू साथ में ट्वेंटी एट भी लिख सकते हैं, ये आपको बताया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर अगर तीन के बाद एट तक जाएँगे, तीन के बाद आठ तक जाएँगे तो प्लस पाँच हुए, आठ के बाद थर्टीन तक पाँच प्लस हुए, ठीक है, ट्वेंटी थ्री के बाद ट्वेंटी एट तक जाएँगे तो भी पाँच प्लस हुए, लेकिन यहाँ पर सीरीज में क्या हो गया है, प्लस के छः हो गए हैं, यहाँ पर प्लस के चार हो गए हैं। तो इस केस में सेंटर वाला गलत होता है, यानी कि यहाँ पर एस गलत है, एस की जगह आपका आर आएगा, एस की जगह आर आएगा। अगर आर यहाँ पर रखते हैं तो देखिए जरा, थर्टीन के बाद एटीन पाँच प्लस और एटीन के बाद ट्वेंटी थ्री तो भी पाँच प्लस, तो मतलब यहाँ पर आपका एस गलत है, एस की जगह आपका आर आएगा, ठीक है। तो option number B, option number B इस क्वेश्चन का जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number fourteen. Question number fourteen आपका ये रहा।
क्वेश्चन नंबर 14 में सीरीज आपके पास है Z A W B X C, ये आपको सीरीज दे के रखी है। तो सभी लोगों ने एक बार फिर से वीडियो को एक सेकंड के लिए पॉज करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन आपका है डी, सेकंड है सी, थर्ड एक्स और लास्ट आपका डब्ल्यू। तो बता दो सभी कि इसका सही आंसर क्या है <clears throat> कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर ए के बाद बी आया यानी कि प्लस वन हुआ, बी के बाद सी है प्लस वन हुआ। अगर यहाँ पर देखिए यहाँ अगर आपका बाई आता है, ठीक है, तो जेड बाई से या एक्स से बाई तक आओ माइनस वन और यहाँ भी माइनस वन, ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका डब्ल्यू दिया हुआ था वो गलत था, डब्ल्यू की जगह आपका बाई आएगा, क्योंकि जेड में से माइनस वन करेंगे बाई आएगा और बाई में से माइनस वन करेंगे तो एक्स आएगा यानी कि 24 आएगा। आपको पता है कि जेड आपका 26 नंबर पर होता है, बाई आपका 25 और एक्स आपका 24 नंबर पर होता है, ठीक है। तो ये सीरीज आपकी एक थी रिवर्स सीरीज और ये वाली थी जो आगे बढ़ रही है सीरीज इंक्रीज वाली, इंक्रीजिंग ऑर्डर में थी ये सीरीज, ठीक है। तो बाई की जगह, सॉरी डब्ल्यू की जगह आपका बाई आएगा, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए next question, question number 15। Question number 15 आपका ये रहा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या लॉजिक रहेगा। सीरीज आपको देख के रखी है A R C T F X है जे एफ पी वी, इसमें बताना है कि गलत कौन सा है। चलिए देखते हैं <clears throat> किसको क्या करके इसका सही आंसर कैसे निकलेगा, क्या लॉजिक रहेगा। सबसे पहला स्टेप वही आपने अप्लाई करना है, इनके नंबरिंग लिख लेनी है। ये आपका 1 नंबर पर है, ये आपका 18 पर है, ये 3 आएगा, 20 आएगा, 6 24, 10 6 16 22 आ गया, ठीक है। 1 के बाद 3 तक जाओगे तो आपके प्लस टू हुए, 3 से 6 जाओगे तो आपके 3 प्लस हुए, 6 के बाद 10 पर आओगे तो आपके 6 के बाद 10 पर आओगे तो आपके हो गए 6 प्लस, ठीक है। उसी तरह टेन से आप सिक्सटीन तक जाओगे, सॉरी यहाँ पर आपके ना फोर प्लस होने हैं, फोर प्लस होंगे यहाँ पर, सिक्स प्लस नहीं होंगे, फोर प्लस होंगे। टेन के बाद आपका सिक्सटीन आ गया, यानी कि यहाँ पर आपके प्लस सिक्स हो गए, लेकिन प्लस सिक्स नहीं, यहाँ पर आपके प्लस फाइव होने चाहिए थे, क्योंकि सीरीज में पहले टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव आने थे, तो P की जगह आपका, P की जगह आपका O आना चाहिए था, यानी कि फिफ्टीन नंबर पर। तो आपका क्या गलत हो गया यहाँ पर, P भी गलत हो गया, P भी नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो option number D, option number D इस क्वेश्चन का जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number sixteen, question number sixteen देखिए जरा। सिक्सटीन में आपको सीरीज दे के रखी है L M O S R Y V E and X K. सभी लोगों ने ट्राई करना है एक बार फिर ट्राई करना और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। पहला स्टेप आपने वही अप्लाई करना है, इनकी नंबरिंग लिख लेनी है। ट्वेल्व आएगा यहाँ पर, thirteen, fifteen, nineteen, eighteen, twenty five आएगा, ट्वेंटी टू फाइव आएगा, ट्वेंटी फोर एंड इलेवन आएगा। ये आपको सीरीज दे के रखी है। अगर आपने यहाँ से यहाँ देखा होगा तो प्लस के तीन प्लस हुए पहले, ट्वेल्व में थ्री प्लस किए फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री प्लस करेंगे, फिफ्टीन में थ्री प्लस करेंगे एटीन आएगा, ठीक है। एटीन में थ्री प्लस करने थे आपको, क्योंकि सीरीज जो चल रही है वो थ्री थ्री प्लस की चल रही है, लेकिन यहाँ पर हुए कितने हैं, फोर प्लस हो गए हैं, तो इस वजह से आपका उबी ई गलत हो गया, उबी की जगह आपका यू आना था, ठीक है, जिसका नंबर होना था ट्वेंटी वन, ठीक है। फिर आपके एटीन में, एटीन में थ्री प्लस हो रहे थे, ठीक है, और आगे भी इक्कीस में तीन प्लस करने थे तो जो आपको चौबीस मिलने थे, तो यहाँ पर आपका उबी ई गलत हो गया, यानी कि option number B, option number B जो है इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number seventeen, question number seventeen आपके सामने ये रहा, सीरीज आपके सामने देके रखी है ए ट्वेंटी फाइव जेड। सभी लोगों ने वीडियो को एक बार पॉज करना है, फिर ट्राई करना है, बताना है इसका सही आंसर क्या है। ऑप्शन आप लोगों के सामने गिवन है, ऑप्शन आप लोगों के सामने गिवन है, सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है।
चलिए देखते हैं <clears throat> क्वेश्चन में क्या दिया है। देखिए ए और जेड इन दोनों की बात करें, ए और जेड, बी वाई की, सी एक्स की, डी डब्ल्यू की या ई वी की, तो ये एक दूसरे के अपोजिट लेटर हैं, ठीक है। ये क्या है, एक दूसरे के ऑपोजिट लेटर की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। ये ऑपोजिट लेटर है। देखो ए के बाद आया आपका बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, डी के बाद ई, मतलब यहाँ आपका प्लस वन प्लस वन करके सीरीज आगे बढ़ रही है, ठीक है। डी के बाद क्या आएगा, सॉरी ई के बाद आपका आएगा एफ, ई के बाद एफ आएगा, फर्स्ट लेटर आपका एफ जिसका नंबर होता है सिक्स। सिक्स में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी सेवन आ जाए, क्योंकि मैंने आपको ये चीज पहले बताई है कि अपोजिट लेटर का सम जो होता है वो ट्वेंटी सेवन होता है, तो ट्वेंटी वन ऐड करेंगे ना, ट्वेंटी वन यू आएगा यहाँ पर। एक चीज तो क्लियर हो गई कि फर्स्ट लेटर आपका आएगा एफ और लास्ट आएगा आपका यू, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन में कहीं ना कहीं गड़बड़ लगे। एक, एक सेकंड, एक सेकंड, क्वेश्चन आपका ये मिसिंग सीरीज का नहीं है, मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर गलत करवा दिया था, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका, ये क्वेश्चन आपका जो था वो रॉन्ग सीरीज का था, ठीक है। चलिए देखते हैं, सीरीज आपको दे के रखी है, जिसका सही आंसर आ गया है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है कि इसका सही आंसर क्या है। सबसे पहले आप ना इनकी पोजीशंस लिख लो।
देखिए जो फर्स्ट लेटर और लास्ट लेटर है वो एक दूसरे के अपोजिट है, इनमें तो कोई गड़बड़ यहाँ पर नहीं है, ठीक है। 25 के बाद 23 आया है, 25 के बाद 23 यानी कि माइनस, सॉरी, माइनस टू हुए हैं यहाँ पर, ठीक है ना। अब 23 के बाद 21 है, यहाँ भी क्या हुए, minus two, minus two two करके सीरीज आगे बढ़ रही है। यहाँ भी आपके माइनस टू हुए हैं, यहाँ भी आपके कितने होने चाहिए थे, माइनस टू, मतलब 15 की जगह आपका 17 आना चाहिए था। तो यहाँ गलत क्या हो गया, E fifteen उबी, option number B, option number B जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number 18, question number 18 आपका ये रहा। सीरीज आपको दे के रखी है R twenty B T twenty six H उबी thirty six N X forty four T and Z fifty two Z. ये आपको सीरीज दे के रखी है, सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। <clears throat> चलिए देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लगा है। देखिए जेड आपका 26 नंबर पर होता है, इनका सम कर दिया गया है, सम करेंगे तो आपके पास आएगा 52 निकल कर। एक्स आपका 24 नंबर पर होता है, टी आपका 20 नंबर पर होता है, जब इनको प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा twenty four, sorry forty four. B 22 नंबर पर है, एन आपका 14 नंबर पर है, प्लस करेंगे तो आएगा 36। यहाँ तक तो आपकी सीरीज बिल्कुल सही चली है, ठीक है। आर आपका 18 नंबर पर होता है, बी आपका 2 नंबर पर होता है, जब इनको प्लस करेंगे तो आपको मिलेगा 20। इसका मतलब है कि टी ट्वेंटी सिक्स एच यहाँ पर गलत हो जाएगा, option number C, option number C जो है इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए next question, question number 19, question number 19 आपका ये रहा। क्वेश्चन नंबर 19 में आपकी सीरीज है X N, sorry X S N I C Y, ये आपको सीरीज देके रखी है। सीरीज आपके सामने है, आप लोगों ने क्या करना है, जल्दी से वीडियो पोस्ट करनी है और इसका आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, first option Y, second C, third S और लास्ट आपका ऑप्शन है आई। चलिए देखते हैं। सबसे पहला स्टेप आपने इनकी नंबरिंग जो है वो नोट कर लेनी है कि इसका इनकी नंबरिंग क्या है, याद भी कर लेनी है आपको, ताकि जो आप एग्जाम देने जाते हो उसमें वो आपको याद हो तो आप जल्दी से क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं फिर, ठीक है। सबसे पहला स्टेप है इनकी नंबरिंग आप लोगों ने लिख लेनी है।
चलिए अब यहाँ पर अगर गैप चेक करोगे आप, 24 के बाद 19 आया है, यानी कि माइनस फाइव, नाइनटीन के बाद 14, यहाँ भी माइनस फाइव हो रहे हैं, यहाँ भी आपके माइनस फाइव हो रहे हैं, लेकिन यहाँ सीरीज में माइनस के 6 हो गए, तो यहाँ पर सी गलत है, सी की जगह आपका डी आएगा, ठीक है, सी की जगह आपका डी आएगा, यानी कि डी जो है वो आपका 30 नंबर पर आना था, फिर 30 में से 5 माइनस करने पर आपके पास 25 आएगा। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है, तो जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं सीरीज आपको क्या दे के रखी है। A N thirty six, B O twenty five, C P sixteen, D S nine, E R four. देखिए ये 2 का स्क्वायर है, ये आपका आ गया 2 का स्क्वायर, ये आपका 3 का स्क्वायर है, ये आपका 4 का स्क्वायर आ जाएगा, ये आपका 5 का स्क्वायर है और ये आपका आ गया 6 का स्क्वायर। यहाँ तक तो कोई सीरीज में गड़बड़ नहीं आ रही है, पहले 2 का स्क्वायर, फिर 3 का, 4 का, 5 का, फिर 6 का। सीरीज यहाँ पर जो आपके थे, आगे चलते हैं सीरीज में क्या दिया हुआ है। ए के बाद बी है प्लस वन, बी के बाद सी आया प्लस वन हो रहा है, सी के बाद डी आएगा यहाँ भी प्लस वन हो रहा है, और डी के बाद ई आया तो यहाँ भी प्लस वन, यहाँ भी कोई जो गड़बड़ है वो नजर नहीं आ रही है सीरीज में। आगे देखते हैं, 14 के बाद 15 प्लस वन, 15 के बाद 16 यहाँ भी प्लस वन हुआ है, 16 के बाद यहाँ गलत हो गया, यहाँ पर आपका प्लस वन होना था, मतलब एस की जगह आपका क्यू आना था, एस की जगह आपका क्यू आना था, तो डी एस नाइन इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आज के सेशन में आपके लिए मैं इतने ही क्वेश्चन लेके आया था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।